हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का मेरे इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं class 4 के lesson 1 english kite के एक्सरसाइजेस के बारे में। क्वेश्चन आंसर्स को हम जानेंगे बच्चों के लिए। चलिए चलते हैं क्वेश्चन आंसर्स की ओर। सबसे पहला क्वेश्चन हमें मिलता है write words with same sounds. तो बच्चों इसमें हमें कहा जा रहा है write words with same sounds. तो ऐसे शब्द लिखिए जो एक प्रकार की आवाज में बोले जाते हों। सेम साउंड्स मतलब एक प्रकार की आवाज निकलती हो। ऐसे शब्दों को लिखिए जिनसे एक प्रकार की आवाज निकलती हो। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हमें अलग अलग लेटर्स दिए हुए हैं। यहाँ इस साइड में हमें IT लिखा हुआ मिलेगा, इधर P B S K H ऐसा लिखा हुआ है। तो हमें इनमें क्या करना है, ये देखो ये रेड डॉट्स बने हुए हैं यहाँ पे। तो ये हमें बता रहा है कि P को IT के साथ जोड़ना है, ठीक है। तो जैसे हम P को IT के साथ जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लिखते हैं इसको, जैसे P को IT के साथ जोड़ेंगे तो क्या होगा, तो बच्चों P को IT के साथ जोड़ने के लिए हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले यहाँ पे हम लिख देंगे P, ठीक है, P लिखे और फिर उसके बगल में हम I लिख दिए और T लिख दिए। PIT क्या हो गया, पिच। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट में क्या लिखा है, यहाँ पे हमारे लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है, B लिखा हुआ है, और यहाँ क्या है, IT लिखा हुआ है। तो इन दोनों को अब हम जोड़ देंगे, तो इन दोनों को जोड़ने से क्या बनेगा, BIT, bit, ठीक है। इसी प्रकार से हम नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे। अब नेक्स्ट है S और IT जोड़ना है, S लिख दिए, IT लिख दिए, ये क्या हो गया, सीट। अब नेक्स्ट देखते हैं, अगला है K, K लिख दिए। अब इसके बाद क्या लिखे, IT, kit हो गया। अब उसके बाद लास्ट है H, फिर IT, तो ये हो गया हिट। तो सेम साउंड आ रहा है, इन पांचों को हम पढ़ के देखते हैं इनमें सेम साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है।
Pit, PIT pit, BIT bit, SIT sit, KIT kit, HIT hit. ठीक है, तो इसी प्रकार से हमें इसके नीचे वाले सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। ठीक है, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे तो ये FL फिर Y लिखा है तो फ्लाई हो जाएगा, SK Y sky, TRY try, CRY cry, FRY fry. उसी प्रकार से इन सबको भी आप लोग बना सकते हैं। ठीक है, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बच्चों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है second question, complete the rhyming words. Complete the rhyming words. ठीक है, rhyming words उन्हें कहते हैं जिन शब्दों को बोलने से एक प्रकार की आवाज आती है। पिछले क्वेश्चन 1 में भी हमने देखा, क्या देखा कि एक प्रकार की आवाज वाले वर्ड्स को लिखना था। इसमें क्या करना है, एक प्रकार की आवाज आने वाले वर्ड्स को कंप्लीट करना है। यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, ब्लैंक स्पेसेस मिल रहे हैं, खाली स्थान मिल रहे हैं, उन खाली स्थानों में हमें भरना है जो भी आंसर्स होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैं फर्स्ट सेकेंड को बता दे रहा हूँ, उसके बाद आप लोग और तीनों को भी कंप्लीट कीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे हम देखते हैं तो क्या लिखा हुआ है, एक प्रकार की आवाज आने वाले शब्द बोल रहा है, एक प्रकार की आवाज आने वाले वर्ड्स। ठीक है, तो फर्स्ट में है कैच, CATCH। CATCH क्या होता है, CATCH catch होता है। ठीक है, तो अब हमें इसके बगल में लिखा है MA लिखा है और उसके नेक्स्ट वाला है ATCH। तो MA के बाद में ब्लैंक स्पेस है और इधर सेकेंड वाले में ATCH के पहले ब्लैंक स्पेस है। तो हमें इसमें और क्या करना पड़ेगा, इसमें हम देख लेते हैं क्या कर सकते हैं। CATCH के बगल में हमें क्या लिखेंगे, MA, कोई वर्ड्स आप लोगों के भी मन में आ रहे होंगे, TCH, क्या हो गया, MATCH match हो गया। ठीक है, अब नेक्स्ट है CA, next है ATCH लिखा हुआ है। ठीक है, तो इसके सामने में हम क्या लिखें, कैच और मैच तो हो गया, और क्या होता है, और हमें क्या लिख सकते हैं, B लिख सकते हैं, BATCH batch. ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड वाला है CAN, क्या पढ़ते हैं इसको, can, CAN can पढ़ते हैं। अब इसी के जैसे हमें और लिखना है, कैन के जैसे लिखना है, तो कैन के जैसे क्या लिख सकते हैं, कैन बोलेंगे, can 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 man fan, आ तो गया दो, अब हो गया can, man, fan, तीनों हो तो गए। कैन के बगल में हम लिखते हैं FAN, fan, ये हो गया फैन, ठीक है। अब नेक्स्ट में है यहाँ पे हमारे ब्लैंक स्पेस फिर AN लिखा हुआ है, तो इसमें हम अब क्या लिख दिए, MAN, ये हो गया MAN man. Fan मतलब पंखा, मैन मतलब आदमी, मैच मतलब एक समान मैच करना होता है, और बैच का मतलब होता है समूह, ठीक है, कोई एक ग्रुप। जैसे आप लोग क्लास का आप लोग अभी 2020 के बैच में हो, आप लोग का जो class 4 2020 बैच में है, तो उसी प्रकार से बैच अलग अलग ग्रुप को या फिर अलग अलग समूह को कहते हैं, ठीक है। अगला आप लोग बना सकते हैं tail, nail, fell, kite, white, bright, bed, red, hat, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आता है, read the poem carefully and use these words to complete the story of kite. तो आशा करता हूँ आप लोग सभी ने पोएम को पढ़ लिया होगा एवं समझ भी गए होंगे। मैंने समझा दिया था पिछले वीडियो में। तो इसमें पोएम में क्या होता है, पोएम में ये होता है कि एक kite होती है, वो kite हमें अपने बारे में सब कुछ बताते रहती है, ठीक है, कि मेरा कलर ऐसा है, मैं आसमान में उड़ती हूँ, मैं हवाओं के साथ खेलती हूँ, और मेरी लंबी पूंछ है, और मैं एक kite हूँ, इस प्रकार से बताती है। तो इन्हीं सबको इसमें हमें फील करना है। कहाँ से फील करना है, यहाँ पे हमें कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, जैसे kite दिया हुआ है, रेड दिया हुआ है, फन, फ्लाई, प्ले, लॉन्ग, ये हमें 6 वर्ड्स दिए हुए हैं। इन 6 वर्ड्स को यहाँ पे ब्लैंक स्पेसेस में हमें फील करना है, ठीक है। ये हमें ब्लैंक स्पेसेस मिलेंगे, यहाँ पे ब्लैंक स्पेसेस में हमें इन्हें फील करना है। तो अब हम देख लेते हैं क्या होगा इसमें। सबसे पहले है I am a, क्या है, kite, मैं एक पतंग हूँ। I am a kite, kite बोल रही है, kite की कहानी है। नेक्स्ट है my colour is, मेरा रंग है। यहाँ पे ऊपर में देख लो, ऊपर की ओर देखिए, यहाँ पे कलर के नाम लिखे हुए हैं। कौन सा कलर का नाम लिखा हुआ है? रेड लिखा हुआ है, ठीक है, RED, my colour is red. अब नेक्स्ट में क्या होगा? आसमान में क्या करती है? आसमान में लौंग है क्या, या फिर आसमान में खेलती है? नहीं। तो I fly in the sky, FLY, fly, यहाँ पे लिखा हुआ है ऊपर में, I fly in the sky. अब नेक्स्ट है, अब नेक्स्ट में होगा I play with winds, PLAY, play. Next है I have a long tail, poem में भी ये लाइन है। इसी प्रकार से आप लोग को इन्हें कंप्लीट करना। I like fun, fun मतलब क्या होता है? मस्ती करना, मजे करना होता है। तो kite कहती है कि मुझे मजे करना, मस्ती करना पसंद है, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो बच्चों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks with can और कांट। तो यहाँ पे हमें कहा जा रहा है कि ये जो खाली स्थान है, ये ब्लैंक स्पेसेस हैं, इन ब्लैंक स्पेसेस को हमें क्या करना है? भरना है, ठीक है। कैसे भरना है? इन ब्लैंक स्पेसेस को हमें, इन ब्लैंक स्पेसेस को कैसे भरना है? कैन या फिर कांट से, ठीक है। ये कैन या फिर कांट से इन ब्लैंक स्पेसेस को हमें फिल करना है। तो अब हम इनको फिल करते हैं। कैसे करेंगे? कैन का मतलब होता है सकना और कांट का मतलब होता है नहीं सकना, ठीक है। जैसे आप कोई चीज को कर सकते हो तो I can बोलोगे, जैसे आप किसी चीज को नहीं कर सकते तो I can't बोलोगे, ठीक है। जैसे कोई पूछता है you can jump like a tiger, तो आप नो I can't बोल सकते हो, मैं नहीं कर सकती या फिर मैं नहीं कर सकता। तो इसी प्रकार से इसमें हमें पूछा गया है कि इधर एक फोटो दिख रही होगी, एक बच्चा है, एक चाइल्ड है, तो ये क्या क्या कर सकता है और क्या क्या नहीं कर सकता, इसी को हमें इन ब्लैंक स्पेसेस में फिल करना है, ठीक है। चलिए फिल करके देखते हैं। तो सबसे पहले तो ये एक में फिल करके हमें दे दिया है, the little baby can't walk, it can only crawl.
तो the little baby can't walk, इसका मतलब होता है ये जो छोटा बच्चा है यह चल नहीं सकता। वॉक मतलब क्या होता है? चलना होता है, ठीक है। वॉक मतलब चलना और कांट मतलब नहीं सकना। तो क्या हो गया इन दोनों का मीनिंग? नहीं चल सकता। The little baby, ये छोटा बच्चा नहीं चल सकता। It can only crawl, यह केवल, क्रॉल करना मतलब जमीन में घिसट घिसट के चलना, ठीक है। घुटनों के बल बच्चे चलते हैं, जब पैरों में खड़े नहीं हो पाते हैं तो घुटनों के बल और पैरों को घसीटते हुए चलते हैं, उसी को क्रॉल करना कहते हैं, ठीक है। It can only crawl, यह केवल जमीन पर अपना घिसट घिसट के चल सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है a bird blank space fly but an elephant, क्या होगा यहाँ पे? ए बर्ड लिखा है और फ्लाई लिखा है, तो एक पक्षी फ्लाई क्या होगा यहाँ पे हो जाएगा उड़ सकती है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे a bird can fly but an elephant, लेकिन, बट का मतलब क्या होता है? बट का मतलब होता है लेकिन, बट एन लेकिन एक elephant can't, but an elephant can't, एक एलिफेंट नहीं उड़ सकता, ठीक है। नेक्स्ट आप इसी प्रकार से इनको भी कंप्लीट करना है। An animal can't sing but a bird can. Can you speak English, आपसे पूछा जा रहा है can you speak English, तो आप लोग बोल सकते हैं no I can't but Meena can, मैं नहीं बोल सकता लेकिन मीना बोल सकती है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें आप लोगों को खुद को पूछा गया है, वही can और कांट वाला है। Think and write can और कांट। यहाँ पे सोचो, थिंक मतलब सोचना, थिंक सोचो बोल रहा है, एंड राइट और लिखो, सोचो और लिखो, can और कांट, can या फिर कांट को लिखना है, कैसे करके, सोच करके लिखना है। यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, उन क्वेश्चंस को देख करके सोच करके आप लोगों को लिखना है, ठीक है। तो चलिए इनका भी हम क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखा है can you fly like a bird, Can you fly like a bird, क्या तुम एक चिड़िया जैसे उड़ सकते हो, तुम चिड़िया जैसे उड़ सकते हो, ऐसा कोई पूछ रहा है। तो आप क्या उड़ सकते हैं? नहीं उड़ सकते। तो यहाँ पे जवाब लिख के दिया है, एक आपको उदाहरण दे दिया है कि नो I can't, मैं नहीं उड़ सकता। सेकेंड क्वेश्चन है, can you swim like a fish, क्या आप मछली की तरह तैर सकते हैं? स्विम मतलब तैरना होता है, ठीक है। लाइक मतलब जैसे होता है, अ फिश एक मछली, यू मतलब तुम, can you swim like a fish, क्या तुम एक मछली की तरह उड़ सकते हो, मछली की तरह, सॉरी मछली की तरह तैर सकते हो। तो यहाँ पे आप क्या, अगर आप मछली की तरह तैर सकते हैं तो यस I can लिख दीजिए, और नहीं तो नो कांट। तो यहाँ पे मछली की तरह तो आप नहीं तैर सकते, तो यहाँ पे लिख देंगे नो I can't, ठीक है। नेक्स्ट है can you sing like a bird, यहाँ पे हम चिड़िया जैसे गा सकते हैं क्या? तो चिड़िया से तो हम अच्छा गा सकते हैं, तो यहाँ पे लिख देंगे yes I can, yes I can. इसी प्रकार से ये लास्ट को भी आप कंप्लीट कर लेंगे। Can you speak Marathi, क्या आप मराठी बोल सकते हैं? मराठी एक लैंग्वेज होता है जो महाराष्ट्र में बोला जाता है, ठीक है। मराठी एक भाषा है जिसे महाराष्ट्र के लोग बोलते हैं। तो अगर आप मराठी बोल सकते हैं तो यहाँ पे यस I can लिखेंगे, नहीं बोल सकते तो नो I can't लिखेंगे, ठीक है। सॉरी यहाँ पे मिस्टेक हो गया है। अब नेक्स्ट वाला है, इसमें आप लोग को कलर भरना है। Join the dots, colour the picture and write 5 lines about it in your notebook, ठीक है। जॉइन the dots मतलब इन जितने बिंदु हैं उनको मिलाना है, अपने पेंसिल से मिला सकते हैं आप, इन बिंदुओं को मिलाना है। उसके बाद क्या करना है, colour the picture and write 5 lines about it in your notebook. इस पिक्चर में क्या दिख रहा है, एक एरोप्लेन दिख रहा है, तो एरोप्लेन के बारे में आप लोग को 5 लाइन अपने नोटबुक में लिखना है। उसके बाद आप लोग को इसे कलर करके रखना है। बुक में भी कलर कर लेंगे, नोटबुक में भी इसको बना के आप कलर कर सकते हैं, ठीक है। तो आज का वीडियो बस यहाँ तक था। आशा है आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।